Hello friends, welcome to study capsule. Study capsule में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो पहले सब्सक्राइब करके लीजिए। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर शेयर कीजिएगा एंड लाइक भी कीजिएगा। आपको कोई भी क्वेरीज हो, डाउट हो तो आप हमें मेल कर सकते हैं या फिर आप हमें कमेंट करके भी बोल सकते हैं। आज का हमारा टॉपिक है friends, shortcuts and tricks to solve quadratic equation part 3। इसके पहले हमने ऑलरेडी दो पार्ट अपलोड कर दिए हैं, वो भी ज़रूर देखिएगा, वो भी इंपॉर्टेंट है, उसमें सारे कंसेप्ट क्लियर किए हैं मैंने, तो ये पार्ट भी देख लीजिएगा, इसके पहले वो दो पार्ट जरूर देखिएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। देखो फ्रेंड्स, ये जो सारे क्वेश्चंस मैंने आज कवर किए हैं ये हमारे स्टूडेंट्स ने भेजे हुए क्वेश्चंस है, ठीक है। तो ये जरूर देखिएगा, इंपॉर्टेंट है और थोड़े से डिफिकल्ट है, तो अच्छे से देखिएगा, खुद से सॉल्व कीजिएगा तो ही ये आपको समझ आएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और ज़्यादा से ज़्यादा कम टाइम में कैसे आपको सॉल्व करना है, जब इक्वेशन आपको एग्जाम में दिखे तो पहले क्या करना है, ये सारी चीज़ें मैं आज बताने वाली हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है x square plus under root seven x minus four x minus two under root twenty eight equal to zero and y का इक्वेशन है under root three y square minus six y plus under root twenty one y minus six under root seven equal to zero. तो क्या करना होगा सबसे पहले, देखो जब आपको इक्वेशन सामने आए, जब आप घर पे तैयारी कर रहे हो या फिर एग्जाम में हो, तो सबसे पहले आपको देखने होंगे इक्वेशन के साइंस। देखो इक्वेशंस के साइंस है प्लस माइनस, ये मिडल टर्म है, ठीक है, और यहाँ पे इक्वेशंस के साइन हमें मिल रहे हैं माइनस एंड माइनस। तो सबसे पहले फर्स्ट स्टेप है इक्वेशंस के साइंस देखने हैं, जो कि है प्लस माइनस माइनस माइनस। जब इक्वेशन में आपको साइंस मिले प्लस माइनस माइनस माइनस, तो आपको डायरेक्टली टिक करना है कैनॉट बी डिटरमाइंड पे। आपको ये सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं है, चाहे तो आप ये सॉल्व करके भी देख सकते हो, लेकिन जब इक्वेशन में साइंस मिले plus minus minus and second equation में साइंस मिले माइनस माइनस, आपको डायरेक्टली टिक करना है कैनॉट बी डिटरमाइंड, ठीक है। और, और एक बात, अगर इक्वेशंस में साइंस मिले minus minus and minus minus, तो भी हमें टिक करना है कैनॉट बी डिटरमाइंड। यह हमें आगे सॉल्व करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। या फिर इक्वेशंस में साइंस मिले plus minus and plus minus, ठीक है, तो भी हमारा आंसर आएगा कैनॉट बी डिटरमाइंड। तो ये आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली कैनॉट बी डिटरमाइंड पे टिक करो और आगे बढ़ो, ठीक है फ्रेंड्स। चाहे तो आप ये सॉल्व करके देख सकते हो, अगर कोई प्रॉब्लम आए तो आप हमें मेल करो या फिर आप हमें कमेंट भी कर सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट इक्वेशन है thirty x minus forty nine under root x plus twenty equal to zero and forty two y minus five under root y minus twenty five equal to zero. देखो फ्रेंड्स, हमारा इक्वेशन कैसा रहता है, किस फॉर्म में रहता है, a x square plus b x plus c, लेकिन यहाँ पे क्या मिल रहा है हमें, x and under root x. तो हमें क्या करना होगा, देखो under root x equal to assume कर लो ए, तो x आएगा ए स्क्वायर। और ये दोनों ही जो वैल्यूज है, ये दोनों ही है, ये हमें इसमें पुट करनी है, ठीक है। हमें क्या मिल रहा है, under root x equal to a and x equal to a square. तो देखो इक्वेशन में डालो ये thirty a square minus forty nine a plus twenty equal to zero. अब सॉल्व करो, देखो यहाँ पे हमें मिल रहा है थर्टी एंड ट्वेंटी, तो थर्टी इंटू ट्वेंटी कितना होता है, ये हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, हमें डायरेक्टली फैक्टर्स निकालने होंगे। Five into six and for twenty means five into four. अब यहाँ पे साइन से इक्वेशन में माइनस प्लस, सॉरी मैं सबसे पहले आपको बताना भूल गई, यहाँ पे सबसे पहले आपको देखनी होंगी साइंस। इक्वेशन में साइंस देखो, यहाँ पे है माइनस प्लस, यहाँ पे है माइनस माइनस, ठीक है। तो ये हमें सॉल्व करके देखना होगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे है माइनस प्लस, तो हमें ऐसे फैक्टर्स निकालने हैं जिनके एडिशन हो 49। तो देखो फाइव इंटू फाइव होता है twenty five, six into four होता है twenty four, twenty five and twenty four. और, और एक बात आपको देखनी है, ए स्क्वायर का कोएफिशिएंट यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, thirty divided by sorry twenty five divided by thirty लेना होगा और ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाय थर्टी। और इक्वेशंस में साइंस है माइनस प्लस माइनस प्लस, तो हमारे फैक्टर्स के साइंस रहेंगे प्लस प्लस। सिंप्लीफाई करो, फाइव बाय सिक्स और यहाँ पे six into four is twenty four and six into five is thirty, तो यहाँ पे होगा फोर बाय फाइव। देखो फ्रेंड्स, लेकिन आपको ये अच्छे से देखना है और याद में रखना है, ये जो फैक्टर्स है ये है अंडर रूट एक्स के, लेकिन हमें कंपेयर करना है एक्स के साथ, एक्स के फैक्टर्स निकालने होंगे। तो यहाँ पे एक्स के फैक्टर्स हम कैसे निकालेंगे, दोनों ही फैक्टर्स के स्क्वायर ले लो। तो देखो twenty five divided by thirty six and next आएगा सिक्सटीन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और इसके बाद हमें क्या करना होगा, सिंप्लीफाई करो। देखो अप्रोक्सीमेट करना है तो ये ज़्यादा से ज़्यादा आपको ओरली करना है, बस आपको समझने के लिए ये मैं रिटर्न में दिखा रही हूँ। ट्वेंटी फाइव ये एज्यूम कर लो थर्टी फाइव, तो कितना होगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव, ठीक है। और यहाँ पे देखो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और इसके बाद देखो सेवन और यहाँ पे है फाइव, तो यहाँ पे होगा जीरो पॉइंट सेवन और थ्री बाय फाइव अगर हमने ये सिंप्लीफाई कर लिया तो हमारे यहाँ पे आंसर होगा जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। इसके बाद हमें नेक्स्ट इक्वेशन सॉल्व करके लेना है। देखो यहाँ पे है y, यहाँ पे अंडर रूट y, तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, under root y equal to b assume करो, तो y equal to आएगा b square, forty two b square Minus five b minus twenty five equal to zero. इसके बाद forty two into twenty five, ये हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली फैक्टर्स निकालो। Seven into six is forty five, five into five is twenty five. इसके बाद हमें क्या करना है, इक्वेशंस की साइंस देखनी है जो कि है माइनस माइनस। तो यहाँ पे हमें ऐसा फैक्टर्स निकालने हैं, इनके ऐसे फैक्टर्स दो निकालने हैं जिनकी सब्ट्रैक्शन हो फाइव। ठीक है, जब इक्वेशंस में साइंस रहते हैं माइनस माइनस तो इनके ऐसे फैक्टर्स हमें निकालने होते हैं जिनकी सब्ट्रैक्शन हो फाइव। तो देखो seven into five is thirty five and six into five is thirty, तो थर्टी फाइव माइनस थर्टी हो गया फाइव, तो हमारे फैक्टर्स होंगे थर्टी फाइव एंड थर्टी। और इक्वेशंस में साइंस है माइनस माइनस, तो हमारे फैक्टर्स को साइंस रहेंगे प्लस माइनस। बी स्क्वायर का कोएफिशिएंट है फोर्टी टू, तो डिवीजन में लेना होगा फोर्टी टू। सिंप्लीफाई कर लो, सेवन फाइव ज़ा सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, यहाँ पे होगा सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू। और ये है अंडर रूट वाई के फैक्टर्स, हमें निकालने हैं वाई के फैक्टर्स। तो हमें क्या करना होगा, दोनों ही साइड में स्क्वायर्स लेने होंगे। तो फाइव बाय सिक्स स्क्वायर लेने के बाद होगा twenty five divided by thirty six, ये होगा प्लस एंड यहाँ पे होगा minus twenty five divided by forty nine. इसके बाद सिंप्लीफाई करो, ये सेम है, यहाँ पे देखो twenty five divided by thirty six, तो यहाँ पे फैक्टर आएगा जीरो पॉइंट सेवन, ये अप्रोक्सीमेटली ले रहे हैं हम, ठीक है। और ये आपको ज़्यादा से ज़्यादा ओरली सॉल्व करके देखना है। यहाँ पे twenty five divided by forty nine, ये एज्यूम कर लो फिफ्टी, तो one by two, twenty five divided by fifty is one by two, तो यहाँ पे आएगा माइनस जीरो पॉइंट फाइव। अब देखो कंपेयर करो, फर्स्ट एक्स के फैक्टर को अगर हमने y के फर्स्ट फैक्टर के साथ कंपेयर कर लिया तो आता है इक्वल्स टू। फर्स्ट एक्स के फैक्टर को लेके हमने y के सेकंड फैक्टर को अगर कंपेयर कर लिया तो x का फैक्टर ग्रेटर है क्योंकि ये प्लस है और ये माइनस है, ठीक है। इसके बाद x के सेकंड फैक्टर को लेना है एंड दोनों ही दोनों y के फैक्टर्स के साथ कंपेयर करना है। 0.6 यहाँ पे 0.7, ये है प्लस, दोनों ही साइंस है प्लस, तो कौन सा ग्रेटर है, y का फैक्टर ग्रेटर है। जब हमें इक्वेशन में ये तीन साइंस मिले equals to, greater than and less than, तो हमें डायरेक्टली कैनॉट बी डिटरमाइन पे टिक करना है, ठीक है। तो जब हमें इक्वेशन में तीनों ही साइंस मिले तो हमें कैनॉट बी डिटरमाइन पे टिक करना है और आगे बढ़ना है, ठीक है फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं।
थर्ड क्वेश्चन है five x square plus four under root ten x plus eight equal to zero. And यहाँ पे है सेकेंड वाई का इक्वेशन है four under root three y square plus five y minus two under root three equal to zero. सबसे पहले हमें क्या करने हैं, इक्वेशंस के साइंस देखने हैं। यहाँ पे है प्लस, यहाँ पे है प्लस और यहाँ पे है प्लस, यहाँ पे है माइनस। तो इक्वेशन में साइंस है प्लस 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 माइनस, तो हमें ये सॉल्व करके ही देखना होगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले देखो, जब यहाँ पे मिडल टर्म में अंडर रूट की कोई भी कोई भी वैल्यू हो तो हमें पहले क्या करना होता है, निकाल लेनी होती है बाहर वो वैल्यू। क्योंकि क्योंकि हमें ऐसे फैक्टर्स निकालने होते हैं जिनके एडिशन हो four under root ten x. Under root ten x कैसे आएगा, जब दोनों ही फैक्टर्स में हमें स, हमें दोनों ही फैक्टर्स में अंडर रूट टेन मिलेगा तो ही इनकी एडिशन होगी फोर अंडर रूट टेन। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, फैक्टर्स निकालने हैं बाहर under root ten under root ten, दोनों ही फैक्टर्स में directly under root ten under root ten बाहर निकाल के लेना होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेप क्या है, देखो यहाँ पे फाइव इंटू एट होता है फोर्टी, फोर्टी डिवाइडेड बाय देखो under root ten under root ten into मतलब under root ten into under root ten होता है टेन। तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगी, फोर्टी डिवाइडेड बाय टेन करके लेना है जो कि होता है फोर। अब फोर के ऐसे फैक्टर्स हमें निकालने हैं जिनके एडिशन हो फोर। एडिशन ही क्यों, क्योंकि इक्वेशंस में साइन से प्लस प्लस, तो ऐसे दो फैक्टर्स निकालने हैं जिनके एडिशन हो फोर। तो two into two is four, तो यहाँ पे होगा टू, यहाँ पे होगा टू। और इक्वेशंस में साइंस है प्लस प्लस, तो हमारे फैक्टर्स के साइंस होंगे माइनस माइनस। और यहाँ पे हमें दिख रहा है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है फाइव, तो ये डिवाइड में हमें फाइव लेना होगा। ठीक है, तो हमारे फैक्टर्स निकल के आ रहे हैं minus two under root ten divided by five and next factor है minus two under root ten divided by five. आगे बढ़ते हैं, देखो इसके फैक्टर्स निकालने हैं, कैसे निकालेंगे, ये है वाई स्क्वायर, ये वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट इंटू ये जो लास्ट है ये, ये दोनों ही पहले हमें सिंप्लीफाई करके लेना होगा into two under root three. तो देखो क्या होता है एट इंटू थ्री जो कि होता है ट्वेंटी फोर। अब ट्वेंटी फोर के हमें ऐसे फैक्टर्स निकालने हैं कि सब्ट्रैक्शन हो फाइव। सब्ट्रैक्शन क्यों, क्योंकि इक्वेशंस में साइंस जब होती है प्लस माइनस तो हमारी जो मिडल टर्म रहती है वो कैसे आती है, सब्ट्रैक्शन के साथ आती है। तो फैक्टर्स से eight and three, eight minus three is five, तो हमारे फैक्टर्स रहेंगे एट एंड थ्री। और साइंस कैसे आएंगी, प्लस माइनस है इक्वेशन में तो साइंस रहेगी माइनस प्लस। इसके साथ ही वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट जो है वो हमें डिवीजन में लेना होगा।
तो ये सारी चीजें आपको एग्जाम में करते समय ध्यान में रखनी है। इसके बाद देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे है under root ten, under root ten को हमें सिंप्लीफाई करना होगा। देखो under root three, sorry under root nine होता है थ्री एंड अंडर रूट सिक्सटीन होता है फोर। इन बिटवीन ये वैल्यू आएगी। देखो अंडर रूट टेन इज इक्वी मतलब नियर है अंडर रूट नाइन के, तो अगर हमने थ्री पॉइंट टू एज्यूम कर लिया तो सबसे पहले आपको थर्टी टू का स्क्वायर पता होना चाहिए। अगर थर्टी टू का स्क्वायर आपको पता है जो कि वन जीरो टू फोर, ठीक है, और यहाँ पे Point है तो यहाँ पे होगा point ten point twenty four which is approximately equal to ten. तो हमें ये सारी चीजें ओरली करके देखनी है। तो यहाँ पे हमारे फैक्टर्स हम सिंप्लीफाई कैसे कर सकते हैं, माइनस टू इंटू यहाँ पे होगा three point two divided by five, ठीक है, और यहाँ पे भी same into three point two divided by five, two into three point two divided by five. अब देखो यहाँ पे आएगा six point four divided by five and same six point four divided by five, five one ज़ा फाइव, देखो यहाँ पे फाइव वन ज़ा फाइव पॉइंट फाइव थ्री ज़ा, अप्रोक्सीमेटली आएगा minus one by three and minus one by three. इसके साथ ये हम सॉल्व करके देखते हैं। देखो यहाँ पे है under root three, under root one is one and under root four is two, in between आएगा, लेकिन अंडर रूट थ्री ये नज़दीक है अंडर रूट फोर के। अगर हमने वन पॉइंट सेवन एज्यूम कर लिया तो सेवनटीन का स्क्वायर आप सभी को पता है टू एटी नाइन, ये है वन पॉइंट सेवन पॉइंट है तो टू पॉइंट एट नाइन आएगा, ये है इक्विवेलेंट to थ्री, तो हम वन पॉइंट सेवन ले सकते हैं अप्रोक्सीमेटली। तो यहाँ पे क्या आएगा देखो, यहाँ पे हमारे वैल्यूज है, देखो यहाँ पे फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा eight, minus two divided by one point seven and plus three divided by four into यहाँ पे हमें मिल रहा है वन पॉइंट सेवन। सॉल्व करो, देखो ये अप्रोक्सीमेटली आएगा वन पॉइंट वन, और ये देखो कैसे करेंगे, four into one point seven, three divided by six point eight, मतलब ये अप्रोक्सीमेटली आएगा जीरो पॉइंट फोर, ठीक है, या फिर one by two zero point five भी आप ले सकते हैं। ये है प्लस, ये है माइनस वन पॉइंट वन। अब कंपेयर करो, यहाँ पे है माइनस वन पॉइंट थ्री, यहाँ पे minus one point one, minus one point जब माइनस में होती है तो छोटी वाली वैल्यू बड़ी लेते हैं हम, तो यहाँ पे माइनस वन पॉइंट थ्री, यहाँ पे माइनस वन पॉइंट वन, तो y की वैल्यू बड़ी है। नेक्स्ट माइनस वन पॉइंट थ्री, इसके साथ अगर प्लस ने कंपेयर कर लिया तो प्लस वाली वैल्यू आएगी बड़ी। इसके साथ ये नेक्स्ट देखते हैं माइनस वन पॉइंट थ्री, यहाँ पे है माइनस वन पॉइंट वन, तो ये वैल्यू बड़ी होगी। और यहाँ पे भी है माइनस वन पॉइंट थ्री, यहाँ पे है plus one point, sorry plus zero point four, तो ये वैल्यू बड़ी है। तो हमारा आंसर आएगा x is less than y. हमारा आंसर होगा x is less than y. आगे बढ़ते हैं। Twelve x square plus bracket में six under root three minus twenty four bracket complete x minus twelve under root three equal to zero and y का इक्वेशन है four y square plus bracket में two under root three minus twelve bracket complete y minus six under root three equal to zero. सबसे पहले हमें क्या करना होगा, साइंस देखनी होगी एंड सेकेंड इक्वेशंस में साइंस है प्लस माइनस। देखो फ्रेंड्स, मैंने पहले ही बोला है कितना भी बड़ा इक्वेशन हो या फिर कितना भी सिंपल हो, बस आपको सबसे पहले देखनी है साइंस। जब साइंस मिले प्लस माइनस प्लस माइनस तो आंसर डेफिनेटली होता है कैनॉट बी डिटरमाइंड। तो आप सॉल्व करके देख लीजिएगा, आंसर आएगा आपका कैनॉट बी डिटरमाइंड। बस, तो आपको ये सॉल्व भी नहीं करना है। टेन सेकेंड्स के अंदर जब आपको इक्वेशंस में साइंस ये मिले प्लस माइनस प्लस माइनस, तो आपको बस टिक करनी है कैनॉट बी डिटरमाइंड में एंड आगे बढ़ना है। ठीक है friends, thank you friends, thank you for watching this video. कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर पसंद आए तो ज़रूर शेयर कीजिएगा एंड लाइक भी कीजिएगा। आपको कोई भी क्वेरीज हो, कोई डाउट हो तो आप हमें मेल कर सकते हैं या फिर आप हमें कमेंट करके भी बोल सकते हैं। Thank you and all the best for your upcoming exam.